Hello good morning students, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 11 की अनिवार्य हिंदी की पुस्तक आरोह भाग एक के अंदर भवानी प्रसाद मिश्र की कविता घर की याद का अध्ययन करने करेंगे। कविता लंबी है, अगर वीडियो लंबा होगा तो हम इस कविता को दो या तीन भागों में पढ़ेंगे, अन्यथा हम एक में कोई इसका अध्ययन कर सकते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए आप देखेंगे तो वीडियो अच्छे से समझ में आएगा, तो हम इसकी व्याख्या और अर्थ अच्छे से समझ पाएंगे, अन्यथा सही से समझ में नहीं आएगा। तो बिना स्किप किए आप वीडियो को देखें। तो चलिए शुरू करते हैं भवानी प्रसाद मिश्र की कविता घर की याद। घर की याद कविता भवानी प्रसाद मिश्र ने जेल के अंदर लिखी थी। जब वो जेल में गए थे, स्वतंत्रता आंदोलन के कारण से गांधी जी से प्रभावित होकर जब वो जेल में चले गए थे, तब एक रात लगातार बारिश हो रही थी, तो कवि को अपने घर की याद आती है, तो वह उसे अपनी कविता के माध्यम से व्यक्त करता है। देखते हैं किस प्रकार से वो अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं। बिल्कुल सीधी और सरल भाषा में कविता है। आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, रात भर गिरता रहा है, प्राण मन घिरता रहा है। कवि बताता है कि आज बहुत तेज बारिश हो रही है, रात भर से बारिश होती रही है, ऐसे में उसके मन और प्राण घर की याद से घिर गए हैं। बरसते पानी के बीच बहुत पानी गिर रहा है, घर नज़र में तिर रहा है। बरसते हुए पानी के बीच रात भर कवि का घर उसकी नज़रों में घूमता रहा है। घर की मुझसे दूर है जो, घर खुशी का पूर है जो। उसका घर बहुत दूर है, परंतु उसका घर किसका भंडार है? खुशियों का पूर है, अर्थात खुशियों का भंडार है, खुशियों से भरा हुआ है। घर की घर में चार भाई, मायके में बहन आई, बहन आई बा, बाप के घर, हाय रे परिताप के घर। उसके घर में चार भाई हैं, बहन मायके में यानी पिता के घर में आई है, और यहाँ आकर उसे दुखी मिला क्योंकि उसका एक भाई कहाँ है? जेल में बंद है। इसलिए घर को परिताप का घर बताया गया, दुख का और कष्ट का घर बताया कि बहन बाप के घर तो आई है, लेकिन उसे यहाँ आने पर भी खुशी मिलने के बजाय कष्ट ही मिला है, दुख ही मिला है, क्योंकि उसका जो एक भाई है वह जेल में बंद है। घर की घर में सब जुड़े हैं, सब की इतने कब जुड़े हैं, चार भाई चार बहनें, बुझा भाई प्यार बहनें। घर में आज सभी एकत्र हो गए, वे सब आपस में जुड़े हुए हैं, प्रेम से जुड़े हुए हैं। उसके चार भाई और चार बहनें हैं।
चारों भाई भुजाओं के समान हैं और जो बहनें हैं वो प्यार की प्रतीक हैं। भाई कर्मशील हैं, बलिष्ठ हैं, शक्तिशाली हैं तथा बहनें स्नेह की भंडार हैं, प्यार का भंडार हैं। ऐसा कवि ने इस पद में बताया है। आगे कवि कहता है, और माँ बिन पढ़ी मेरी, दुख में वह गढ़ी मेरी, माँ के जिसकी गोद में सिर रख लिया तो दुख नहीं फिर। सावन की बरसात में कवि को घर के सभी सदस्यों की याद आती है। धीरे धीरे करके एक एक सदस्य की याद आती है। उसमें वह उसे सबसे पहले अपनी माँ की याद आती है। वह कहता है, और माँ बिन पढ़ी मेरी, कि मेरी माँ अनपढ़ है, दुख में वह गढ़ी मेरी। उसने बहुत कष्ट सहन किया है, वह मेरे दुखों में डूबी हुई है। वह मुझे याद कर करके किस, किसमें डूबी हुई है? दुखों में डूबी हुई है। माँ के जिसकी गोद में सिर रख लिया तो दुख नहीं फिर। कवि कहता है मेरी माँ बहुत स्नेहमयी है, प्यार की मूर्ति है, उसकी गोद में सिर रखने के बाद दुख नहीं रहता है, मतलब दुख का अनुभव भी नहीं होता है। माँ की जिसकी स्नेह धारा का यहाँ तक भी पसारा, उसे लिखना नहीं आता जो कि उसका पत्र पाता। माँ का स्नेह, जो माँ के स्नेह की जो धारा है वो बहुत व्यापक है, उसका क्षेत्र बहुत दूर दूर तक फैला हुआ है। माँ के प्यार का क्षेत्र बहुत दूर दूर तक फैला है, इसलिए तो मुझे माँ की याद आ रही है। इतना प्यार है कि उसकी याद मुझे यहाँ आ रही है जेल के अंदर। माँ का स्नेह है इतना व्यापक है कि जेल में भी कवि या भवानी प्रसाद मिश्र उसको अनुभव कर रहा है। वह कहता है उसे लिखना नहीं आता जो कि उसका पत्र पता। वह लिखना भी नहीं जानती, अनपढ़ है, निरक्षर है, उसे अक्षरों का ज्ञान नहीं है, इस कारण वह उसका पत्र भी नहीं पा सकता या इस कारण उसका पत्र भी मेरे पास जेल में नहीं आता है। पिताजी जिनको बुढ़ापा एक क्षण भी नहीं व्यापा, जो अभी भी दौड़ जाए, जो अभी भी खिलखिलाए। अब कवि अपने पिता को याद करता है, अपने पिता के बारे में बताता है कि वे अभी भी चुस्त हैं, फुर्तीले हैं, बुढ़ापा उन्हें एक क्षण के लिए भी महसूस नहीं होता है। वे आज भी दौड़ सकते हैं और खूब खिलखिलाकर हंसते हैं। मौत के आगे न हिचके, शेर के आगे न बिचके, बोल में बादल गरजता, काम में झंझाल रचता। और वे इतने साहसी हैं कि मौत के सामने भी नहीं हिचकते हैं और शेर भी अगर सामने आ जाए तो वे उससे नहीं डरते हैं, नहीं घबराते हैं। बोल में बादल गरजता, काम में झंझाल रचता। उनकी वाणी में इतना ओज है, इतना तेज है, इतना उत्साह, इतना जोश है कि उसमें बादल के समान गर्जना होती है। और जब वे काम करते हैं तो उनसे तूफान भी शर्मा जाता है। काम में झंझा, झंझा मतलब तूफान, तूफान भी शर्मा जाता है, लज, लज, लज्जित हो जाता है। लरजता मतलब लज्जित हो जाता है, मतलब वे आज भी बहुत तेज गति से काम करते हैं, फुर्तीले स्वभाव के। ऐसा कवि अपने पिता को याद करते हुए अपनी कविता में कहता है। तो कविता लंबी हो रही है, हम इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं। बाकी की कविता हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।